जो हमारे स्रीर के लिए जुरूरी है खून की कमी को दूर करने बहुत लाबकारी है स्रीर को टाकत देता है यह उन्सक्ति बढ़ाता है विशेश रूप से गर्मियों पे यह जडिए आपको गर्मी लगती है लू लगती है तो आम खाएंगे तो आपको लू नहीं लगेगी क पका हुआ आम हमेशा पित सामक होता है और योदि आप कच्छे आम को खाएंगे तो यह विटामिन C का बहुत रिच्छोर्स है कच्छे कच्छे आम का पंदा बना के खाएंगे लू लगने पे तो लू लगने वे बेक्टी को बहुत लाब मिलता है दूसरा डाइजेस्टिस में बहुत करता lives के की कि कमीन की लिए बहुत लाब कर रहे हैं या या चीखार लेके आना चमक लेगे आना चाहता है तो आम खाईए आम का गुधा चेरे पे लगाईए पल्प को इसको लगाएंगे तो आपके चेरे पे रोनका जाएगी विटामी नहीं का रीच्छोंस है लेकिन हम क्या करते हैं तो बहुत लोग खाते हैं आम के खाने के बाद हम इसके अंदर से जो बनाले आदा आदा चमच यूबर श्याम काईगे तो आपको पेट की कोई भी दिक्त है अलसरेटी कोलाइटी से खून आता है आपकी लेटरी में बूनी टेची से तो उसमें बहुत लावकारी आदा आदा चमच इसका लीजिए आपको पाईगिया है दांतों से सबर रहती लेके उसमें एक लीटर तेल तेल में पकाईए उस तेल को लगाई यह तो बाल काले हो जाएंगी केलसियम की कमी को ठीक करता है पेट की कोई भी प्रोब्लम है खासकर जो गृबदती महीलाएं यदि वो आम की गुठली का सेवन करेंगी तो उनको कैलसियम की कमी यह और उन इसको भून के भी खा सकते हैं भून के खाने से बहुत टेस्टी हो जाती है पेट की कोई व्यादी नहीं छोड़ेगी आपको पेट में दर्द रहता है अलस्रेटिव पॉलाइटिस है कैल्सियम की कमी है जोडों का दर्द है भूग नहीं लगती बाल जल्दी से फेद होके त उसके साथ साथ आम के पत्ते आम का पत्ता जो आम के हरे हरे पत्ते होते हैं उनको आप शाओ में सुगा के पॉड़र बना सकते हैं या उनका काड़ा बना के तन्रा भीज पत्ते लें एक गिलास बानी में लोगा रहा है आदा गिलास रह जाए तो उससे पीएंगे तो आप तो इस प्रकार से आम को फनों का राजा वैसे ही नहीं कहा जाता यह आपके अगर मोरियों पड़ जाते हैं तो इसकी गिरी को पानी में पीशकर लगाएंगे तो भॉमोरियों ठीक कर देगा इसी प्रकार से आप को जलन हो जाती है यागनी दगते तो उसमें भी बहुत लावकारी है कई बढार हम देखते हैं कि valid और माताय मेंना को फ्रेंदे जाद शे през Normal CC 커플 su आप लेंगे तो बहुत चीज़ें ठीक हो जाएंगी आपको लीवर के लिए किद्नी के लिए बहुत कारगर है आम खाने से किद्नी आपकी किद्नी की फंक्स्टिंग इंप्रोव हो जाती है तो यह बल्ले है ताकतवर है और सबसे बड़ी बाद की कि श्वारी स्टैल लेकिन के सब्सक्राइब करें तो मेरी सभी से प्रातर है कि आप इस विडियो को ज्यादा से ज्यादा से चैयर करें ताकि हिंदुस्तान के हमारे भारत के सभी भाई वेलिए इसकी गुट्लियों का फैदा उफ्रास्ट we a करेंगे चैनल करेंगे दूसरा सबसे ज्यादा कारगर इसके पत्तों के पाणी को बहुत लाब मिलेगा इसके जो पत्तों का क्वार्ट बना के यह दी आप यहेंगे तो वेरिकोज वेन की जो समस्या है हमारे रक्त प्रवाद को ठीक करता है तो वैशल्स को मजबूत करेंगा तो वरिकोzeओं में भी इसके पत्तों का काड़ा बणागे होरा जा मोटापने पेट कि तिक करना चाहते हैं ये इसकी गुटली का पर बनागे जुरूर कई ताकि हमारे भारत के सभी भाई भैं बजब को ठांब कि बात में सिल्ओं के लोग के लाग उठाएं और आम को खाने के साथ साथ इसकी गुठली का परियोग करें इसकी परियोग करें इसकी क्वेज़ी गुठली आमसे जियागा कारगर है बहुत भुत धन्यवाद जय ही